praise the Lord, आप सभी को जय मसीह के। प्रियो, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि रूस और यूक्रेन के बीच में ज़्यादा विवाद चल रहा है और रूस के सैनिक जो कि उनकी बॉर्डर पर आकर रुके हुए हैं और कभी भी हमला हो सकता है। तो जी हाँ प्रियो, हमले शुरू हो गए हैं जो कि यूक्रेन के अंदर स्थिति गंभीर है। प्रियो, यूक्रेन के अंदर जो कि अभी हमले शुरू हो चुके हैं, वहाँ पर लोग जो कि भागने लग गए हैं, जो कि अपने भारत देश के भी कई सारे जो कि वहाँ पर लोग हैं उनको भी लाया जा रहा है। प्रियो, वहाँ पर रूस के सैनिक जो कि यूक्रेन में पहुंच गए हैं और प्रियो बम ब्लास्ट भी होने लग गए हैं और मिसाइलों के द्वारा भी अटैक किया जा रहा है। प्रियो, वहां पर गंभीर परिस्थिति है, वहां पर कई सारे मसीह लोग रहते हैं, उनके लिए भी हम जरूर प्रार्थना करें, परमेश्वर उन सभी को बचाए और वहां पर शांति बनाए रखे। प्रियो, यूक्रेन के राष्ट्रपति कहता है कि हम कोई भी युद्ध नहीं चाहते, हम शांति बनाए रखना चाहते हैं। प्रियो, हमको इस तरह से जानकारी मिल रहा है जो कि आज सुबह में जो कि एयरपोर्ट में भी हमला हुआ है, वहां पर भी ब्लास्ट हुआ है, इस तरह से जानने में आ रहा है। प्रियो, हम सभी लोग जरूर प्रार्थना करें यूक्रेन के लिए और वहां पर जितने भी मसीह भाई बहन हैं उन सभी के लिए जरूर प्रार्थना करें। तो ये हमला जो कि ज्यादा बढ़ गया तो तीसरा वर्ल्ड वार भी हो सकता है, तीसरा विश्व युद्ध हो सकता है। तो इसी बीच में कई सारे लोग मारे भी जा सकते हैं। जो आपके सामने मैं फोटोज भी शेयर कर रहा हूं, आप देख सकते हैं जो कि लोग भी भाग रहे हैं, वहां पर अपनी अपनी कारों को लेते हुए भाग रहे हैं। और प्रियो, रशिया के राष्ट्रपति ने जो कि हमले का ऐलान कर दिया है, प्रियो वो कह रहे हैं कि हमारा ऑपरेशन के लिए हम जा रहे हैं, इस तरह से कह रहे हैं। प्रियो, ज्यादा बढ़ सकता है यह हमला, ज्यादा हो सकता है। प्रियो, ऐसा हुआ तो ये तीसरा वर्ल्ड वार शुरू हो सकता है, कई सारे लोग मारे जा सकते हैं, इस तरह से आशंका जताई जा रही है। लेकिन हम सभी मसीह भाई लोग जरूर प्रार्थना करेंगे। यो कहा जा रहा है कि यूक्रेन के अंदर कई सारे मसीह भाई बहन रहते हैं, वहां पर चर्च भी है, तो आप सभी लोग उनके लिए आप जरूर प्रार्थना करें, परमेश्वर उन सभी को बचाए रखे।